गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Dr. Seeta Kumari Chaubey, मनोविज्ञान विभाग, Marwari College, Ranchi. बच्चों, पिछले क्लास में मैंने आपको परसेप्शन के बारे में बहुत सारी बातें बताई, बहुत सारे टॉपिक्स को बताए जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। आज मैं फिर आपको भ्रम के बारे में मैं बता रही हूँ कि भ्रम क्या चीज़ होता है, इल्यूजिनेशन जिसको बोलते हैं, इल्यूज़न उसको क्या कहते हैं हम लोग, कैसे भ्रम होता है, भ्रम के भ्रम का अर्थ क्या होता है, इसे मैं आज मैं आपको बता रही हूँ। ये एलेवेंथ क्लास के बच्चों के लिए है। बच्चों <clears throat> देखिए, भ्रम क्या है, मीनिंग ऑफ इल्यूज़न। किसी उपस्थित उद्दीपक का गलत प्रत्यक्षण हो प्रत्यक्षण ही भ्रम या विपर्यय कहलाता कहलाता है। देखिए, किसी भी चीज़ का हम लोग गलत परसेप्शन कर लेते हैं, गलत ढंग से उसको देख लेते हैं या गलत उसका व्याख्या होता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, भ्रम। भ्रम का मतलब होता है क्या, गलत, मतलब किसी चीज़ का सही मुआयना नहीं करना, सही प्रत्यक्षण नहीं करना, वही होता है भ्रम। तो इसमें किसी उपस्थित उद्दीपक का हम लोग गलत परसेप्शन जो करते हैं, प्रत्यक्षण जो करते हैं, उसे ही हम लोग क्या करते हैं, ये भ्रम कहते हैं। जैसे मान लीजिए अंधेरे में कोई रस्सी रखा हुआ है और ये रस्सी है और अंधेरा है, हमें उसमें लग रहा है कि ये रस्सी नहीं ये सांप है, तो हमें क्या हुआ, वो भ्रम हो गया। तो हम लोग रस्सी को सांप समझ करके भ्रमित हो गए और गलत हमारा परसेप्शन हो गया, तो हम भ्रम में आ गए और हम उससे डर गए। तो यही चीज़ होता है भ्रम, तो इसे ही हम लोग कहते हैं भ्रम, ठीक है ना। अब देखिए, किसी उपस्थित उद्दीपक या गलत प्रत्यक्षण ही भ्रम का भ्रम कहलाता है। जैसे अंधेरे में रस्सी को सांप समझना तथा खंभे को एक आदमी समझ लेना भ्रम का उदाहरण होता है, ठीक है ना। अतः यह कहा जा सकता है कि भ्रम एक ऐसी मानसिक प्रक्रिया है जिसमें उपस्थित उद्दीपक का गलत प्रत्यक्षण होता है। उपस्थित उद्दीपक का क्या होता है, गलत परसेप्शन होता है, है ना। इस परिभाषा का विश्लेषण करने पे हम लोग को कुछ निम्नलिखित बातें सामने आती हैं। तो उस निम्नलिखित बातों को देखिए कि कौन-कौन सी बातें हमें आती है जिसका व्याख्या हम लोग करते हैं परसेप्शन का, तो क्या-क्या होता है, ये सॉरी इल्यूज़न का, भ्रम का, तो क्या-क्या होता है। देखिए, पहला होता है भ्रम एक प्रकार का प्रत्यक्षण ही है, वो प्रत्यक्षण ही है, परंतु सही प्रत्यक्षण ना होकर गलत प्रत्यक्षण होता है। सही परसेप्शन नहीं होकर के क्या होता है, गलत परसेप्शन होता है। शायद यही कारण है कि इसे भ्रम कहा जाता है। परंतु भ्रम अप्रत्यक्षण नहीं है, क्योंकि अप्रत्यक्षण तो एक प्रकार का धोखा या हाथ की सफाई भी होती है। अप्रत्यक्षण क्या होता है, एक धोखा होता है, लेकिन इसमें कोई धोखा नहीं है, वो हम देखें लेकिन उसमें हमको क्या होता है, गलत दिख जाता है, गलत समझ लेते हैं, इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, भ्रम, है ना। अब देखिए, चूँकि भ्रम एक तरह का प्रत्यक्षण है, इसलिए यह एक मानसिक प्रक्रिया कहलाएगी। ये क्या कहलाएगा, एक मानसिक प्रक्रिया कहलाएगा।
भ्रम के लिए उद्दीपक का होना बहुत ज़रूरी है, है ना। जब मान लीजिए कि उद्दीपक ही नहीं रहेगा तो हमको भ्रम या वास्तविकता होगा कैसे, है ना। तो जब किसी वस्तु को, वस्तु सामने है, कोई उद्दीपक सामने है, भले ही उसको हम गलत चीज़ समझ लें, खंभे को हम आदमी समझ लें, ये अलग बात है, लेकिन परसेप्शन तो होता ही होता है, वो रहेगा ही उद्दीपक, तभी जा कर के भ्रम होगा, अन्यथा ये भ्रम नहीं होता है। इसे ही हम लोग भ्रम कहते हैं। अब देखिए भ्रम कितने प्रकार के होते हैं। भ्रम होते हैं दो प्रकार के, एक सामान्य भ्रम जनरल इल्यूज़न और दूसरा होता है व्यक्तिगत भ्रम पर्सनल इल्यूज़न। अब देखिए सामान्य भ्रम वैसे भ्रम को कहा जाता है जो सभी व्यक्तियों में होता है। शायद यही कारण है कि इसे सर्वव्यापी भ्रम भी, यूनिवर्सल इल्यूज़न भी कहा जाता है। ऐसे भ्रम की एक विशेषता यह होती है कि यह अस्थायी होता है। जैसे दूर में, दूर से, दूर में देखने से आकाश तथा पृथ्वी का सटा नजर आना, रेल की दो समानांतर पटरियों को दूर तक देखने पर सटी हुई नजर आना सामान्य भ्रम के उदाहरण हैं, है ना। ये सभी ज्यामितीय भ्रम जिनका वर्णन आगे आगे हम लोग करेंगे वो भी सब क्या हैं, सामान्य भ्रम ही है। अब हम लोग देखिए यदि दूर से देखते हैं, एकांत में शांत में जब हम लोग दूर से देखते हैं तो क्या होता है, उसमें देखते हैं कि ये वहाँ पर आकाश और पृथ्वी दोनों एक जगह किसी पॉइंट पे जा कर के मिल रहा है, है ना। या फिर रेल की पटरी को हम लोग देखेंगे बहुत दूर तक तो उसको लगेगा कि रेल की पटरी दोनों जा कर के एक जगह कहीं मिल गया है, लेकिन ऐसा नहीं होता है, है ना, ऐसा नहीं होता है। तो इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, भ्रम कहते हैं। ये कौन सा भ्रम है, सामान्य भ्रम है, जनरल इल्यूज़न जिसे कहते हैं हम लोग, है ना। अब देखिए व्यक्तिगत भ्रम क्या है। व्यक्तिगत व्यक्तिगत भ्रम वैसे भ्रम को कहा जाता है जो सभी व्यक्तियों में नहीं होता है तथा क्षणिक प्रवृत्ति का होता है। जैसे अंधेरे में खंभा को आदमी समझ लेना, पीछे से किसी अपरिचित परिचित को अपना दोस्त समझ लेना व्यक्तिगत भ्रम का उदाहरण होता है, है ना। तो ये सब क्या होता है, ये व्यक्तिगत भ्रम होता है जो हर किसी को नहीं होता है। हर व्यक्ति को अपना अलग अलग ढंग से उसका प्रत्यक्षण होता है। अब मान लीजिए कि कोई क्या है, अब अंधेरे में खंभा रखा हुआ है तो उसे कोई व्यक्ति खंभा समझ लेता है, कोई व्यक्ति उसको एक ये किसी व्यक्ति के रूप में उसको देख लेता है, तो इसका व्यक्तिगत भ्रम होता है, है ना। मान लीजिए कोई आदमी कहीं जा रहा है, मार्केट में है या कहीं किसी भी जगह में है या रास्ते में है, तो पीछे से देख कर के उसे लगता है कि शायद ये मेरा दोस्त ही है या कोई और है, हमारा परिचित है, लेकिन वो उसका परिचित होता नहीं है, है ना, वो उसका परिचित होता नहीं है। फिर भी उसे लगता है कि ऐसे लगता है कि ये हमारा परिचित है, वो आदमी है, लेकिन सामने आने पे क्या होता है, वो दूसरा प्रतीत होता है। तो ये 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 हो गया क्या, व्यक्तिगत भ्रम। और जब वो जितना उसके नज़दीक हम लोग जाते हैं तो वो भ्रम दूर हो जाता है। तो इसीलिए व्यक्तिगत भ्रम जो होता है वो अस्थायी होता है, ठीक है, अस्थाई होता है, वो अस्थाई नहीं होता है। और जैसे जैसे उसको हम लोग उसके और करीब जाते जाएंगे या उसको और रिपीट करते रहेंगे तो वो भ्रम ख़त्म हो जाता है। लेकिन जो सर्वव्यापी भ्रम होता है, सामान्य भ्रम होता है, वो क्या होता है? अस्थाई होता है, वो सब में एक जैसा ही होता है। तो अब मान लीजिए कि जो हम लोग ये आकाश और पृथ्वी को कह रहे हैं कि एक जगह जा कर के मिल जाता है, तो वो चाहे हम देखें, आप देखें या कोई और भी देखे, वो सेम उसको उसी तरह से दिखता है, है ना। या फिर रेल की पटरी को जो भी देखे वैसे ही दिखता है। तो ये ये भ्रम सब क्या हो गया? सामान्य भ्रम हो गया, मतलब सर्वव्यापी, सबको एक जैसा दिखता है, तो वही सर्वव्यापी हो गया। लेकिन व्यक्तिगत रूप से जो भ्रम होता है वो हर व्यक्ति में अलग अलग ढंग से होता है और ये क्षणिक हो जाता है। ठीक है, तो बच्चों अभी आपने देखा कि ये भ्रम कितने प्रकार के होते हैं और इसके ये क्या इसके कितने प्रकार होते हैं। हमने बताया दो प्रकार होते हैं। कौन कौन प्रकार होते हैं? तो एक सामान्य प्रकार और दूसरा व्यक्तिगत प्रकार, पर्सनल इल्यूज़न और जनरल इल्यूज़न। ठीक है, अब हम इसमें देखते हैं कि हमारे मनोवैज्ञानिकों ने ज्यामितीय भ्रम के बारे में भी बताया है। ज्यामितीय भ्रम है ना, तो ये ज्यामितीय भ्रम क्या होता है इसको भी देखना है। तो बच्चों हम अभी आपको नेक्स्ट क्लास में ज्यामितीय भ्रम के बारे में मैं आपको बता रही हूँ कि ज्यामितीय भ्रम क्या होता है, है ना। अभी इसको ये मीनिंग ऑफ इल्यूज़न और टाइप्स ऑफ इल्यूज़न, इस दोनों को आप लोग पढ़ेंगे, अच्छी तरह से पढ़ेंगे और अच्छी तरह से पढ़ करके इसको डाउनलोड कर ले, क्योंकि काफ़ी इम्पोर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। ये एलेवेंथ क्लास के बच्चों के लिए एग्ज़ाम हो रहा है और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो अभी इस इस क्लास को मैं यहीं बंद करती हूँ। अगले क्लास में मैं आपको ज्योग्राफिकल इल्यूज़न के बारे में बताऊँगी। तब तक के लिए धन्यवाद।